नमस्ते दोस्तों, आज बात करते हैं आज़ाद हिंद फ़ौज के एक अफसर Shahanwaz Khan के बारे में। शाहनवाज खान उन तीन कमांडरों में से थे जिसमें एक नारा बना था, लाल किले से आई आवाज़, सहगल ढिल्लों शाहनवाज। ये नारा पूरे देश में गूंजा था। आज़ाद हिंद फ़ौज के तीन कमांडरों पर लाल किले में मुकदमा चलाकर अंग्रेज़ों ने फांसी देने की ठान ली थी। लेकिन इन देशभक्तों के लिए लोगों के दिल में इतना प्यार था कि पूरे देश में अंग्रेज़ों के खिलाफ आक्रोश पनपने लगा, जगह-जगह विरोध होने लगा। जवाहरलाल नेहरू ने बरसों बाद अपने वकालत का काला कोट पहना था। अंग्रेज़ों को बगावत का डर सताने लगा था और माहौल को भांप कर हल्की सी सजा देकर इनको छोड़ दिया गया। उन्हीं में से बात करेंगे एक कमांडर जांबाज शाहनवाज खान की। शाहनवाज खान आज़ाद भारत में मेरठ लोकसभा से चार बार सांसद बने और भारत सरकार में कृषि मंत्री, सिंचाई मंत्री, खाद्य मंत्री, रेलवे मंत्री, पेट्रोलियम मंत्री, कई पद उन्होंने संभाले और इस दौरान कई सारे लोक भलाई के कार्य भी किए। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मृत्यु के बाद उनकी सच्चाई जानने के लिए भारत सरकार ने एक आयोग गठित किया था सन 1956 में। उसके मुखिया भी शाहनवाज खान को बनाया गया था। शाहनवाज खान का जन्म हुआ था आजकल के पाकिस्तान के रावलपिंडी में 24 जनवरी 1914 को एक झंझुआ राजपूत कैप्टन सरदार टीका खान के घर। शुरुआती पढ़ाई वहीं से की और बाद में देहरादून के Prince of Wales Royal Indian Military College से पढ़ाई करके वे सन 1940 में ब्रिटिश इंडियन आर्मी में अफसर के पद पर भर्ती हो गए। दूसरे विश्व युद्ध में सैकड़ों सैनिक साथियों के साथ शाहनवाज खान को सिंगापुर से गिरफ्तार करवा कर लिया गया। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की सलाह पर आज़ाद हिंद फौज उन्होंने ज्वाइन कर ली। सन 1944 में कुछ चुनिंदा सैनिकों के साथ सुभाष ब्रिगेड बनाकर अंग्रेजों की ईंट से ईंट बजा दी। सन 1945 में कोर्ट मार्शल की कार्रवाई की गई और लाल किले पर वह ऐतिहासिक मुकदमा चलाया गया, जहां साझी शहादत और साझी विरासत की भावना को समेटता नारा गूंजा था, लाल किले से आई आवाज, सहगल ढिल्लों शाहनवाज। लोग जुल्म की दास्तान को दोबारा नहीं देखना चाहते थे, जो 90 साल पहले बहादुर शाह जफर के साथ किया गया था। लाल किले में मुकदमा चलाकर वही मंजर नहीं देखना चाहते थे। शाहनवाज खान विचारों से वामपंथी किस्म के थे। वे भूमि सुधार के पक्षधर थे और उसको लोगों में बांटने के बहुत ही पक्षधर थे। शाहनवाज खान धर्मनिरपेक्ष मूल्यों में विश्वास रखते थे, इसलिए उन्होंने आज़ादी के बाद इस्लामिक राज्य पाकिस्तान में जाने की बजाय सेकुलर स्टेट भारत में रहना मंजूर किया और वे अपने पूरे परिवार को छोड़कर पाकिस्तान से भारत चले आए। पाकिस्तान से आए हिंदुओं की भारत में बसने के लिए शाहनवाज खान ने बहुत मदद की और इसका एक बहुत ही बड़ा एग्जाम्पल है उत्तराखंड हरिद्वार के पास एक गांव है जो सुभाषगढ़, जो सारस्वत ब्राह्मणों का उस इलाके में सबसे बड़ा गांव है, उसको बसाने में शाहनवाज खान की मुख्य तौर पे याद किया जाता है। सन 1965 में भारत पाक युद्ध के दौरान उनके साथ एक विवाद भी उभरा या किया गया और केंद्रीय मंत्री जब वो थे कृषि एवं खाद्य मंत्री, तो उनसे इस्तीफा मांग लिया गया विपक्ष के द्वारा और इतने दबाव को देखते हुए वे इस्तीफा देने के लिए भी तैयार हो गए, लेकिन तत्कालीन प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री उनके बचाव में आए और उन्होंने कहा और उनका इस्तीफा ना उन्होंने मंजूर किया और ना ही उनको इस्तीफे के लिए उनके ऊपर दबाव डाला, बल्कि उनका बचाव किया। वजह क्या थी? वजह थी कि पाकिस्तान भारत जब दो देश बने तो शाहनवाज खान अकेले भारत चले आए थे अपने परिवार को छोड़कर, और उनका बेटा जिनका नाम था महमूद अली, वे पाकिस्तान की सेना में अफसर बन गए और बाद में वे ऊंचे ओहदे पर भी पहुंचे और 1965 के युद्ध के दौरान वे पाकिस्तान की सेना में काम कर रहे थे। इस आधार पर उनसे इस्तीफा मांगा गया, लेकिन उनके भारतवर्ष के साथ जज्बे को देखते हुए इस बात को नज़रअंदाज किया गया। यह भी बता दें कि आजकल के प्रसिद्ध बॉलीवुड नेता शाहरुख खान के नाना लगते हैं। शाहरुख खान की मां लतीफ़ फातिमा को इन्होंने गोद लिया था और इस तरह शाहरुख खान के परिवार से इनका गहरा ताल्लुक है। 9 दिसंबर 1983 को शाहनवाज खान का देहांत हो गया। दिल्ली की जामा मस्जिद के पास इनको दफन कर दिया गया। नमन है ऐसे भारत के एक सच्चे सपूत को जिसमें सच्ची इंसानियत, प्रेम, भाईचारा और हमदर्दी थी। मिलते हैं ऐसी ही किसी और शख्सियत के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया।